तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं fish fry. तो fish fry करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले हम मछली को धो लेंगे अच्छे से और धोने के बाद यहाँ पे हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। जैसे सबसे पहले हल्दी पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर के बाद थोड़ा सा ये सरसों का पेस्ट है, इसमें सरसों का पेस्ट लाजमी चाहिए। उसके बाद इसमें है लहसुन और जीरा मरीच का पेस्ट, जो एक चम्मच मैंने इसमें भी डाल दिया। और इसमें हम ऐड करेंगे बेसन एक चम्मच। एक चम्मच बेसन डालने के बाद इसमें हमें ऐड करना है स्वाद अनुसार नमक। और नमक ऐड कर लेना है। आप चाहे तो इसमें मिर्चा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम मिर्चा यूज़ इसमें नहीं कर नहीं करते हैं। तो हमें मिर्चा पसंद नहीं है, चिल्ली हमें पसंद नहीं है, तो आप इसमें चिल्ली भी ऐड कर ले तो बहुत ही स्वाद और भी अच्छा हो जाएगा जो लोग तीखा खाते हैं। और इसके बाद इसको मिक्स कर लेना है और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमारा मिक्स हो चुका है मसाला, देख सकते हैं आप यहाँ पे। अब हम चलते हैं डायरेक्ट चूल्हे पे और हम फ्राई करने का तरीका आपको बताते हैं, बहुत सिंपल, बहुत हल्के तरीके से। तो यहाँ पे कढ़ाई को मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया और चूल्हा ऑन कर लिए हैं। इसमें हम सौ ग्राम तेल ऐड कर रहे हैं, ज़्यादा नहीं, सौ ग्राम ही ऐड करेंगे। और इसको हीट होने तक थोड़ा सा वेट कर लेंगे हम। हमारा तेल जो है हीट हो चुका है, हम चारों तरफ तेल को फैला लिए हैं। ये हमारा फ़िश जो है मसाला मिला करके इसको रखे हैं। अब हम फ़िश को बारी बारी से हम तेल में डाल देंगे, हल्के हल्के हाथों से, आराम आराम से। जितना तेल में आ सके उतना हम डाल देंगे इसमें तेल में फ़िश को। उसके बाद हम पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे एक तरफ का पका लेंगे। तो यहाँ पे हमारा सात आठ पीस आ चुका है तेल में, सौ ग्राम तेल में इतना आ जाएगा, नॉर्मली इतना आ जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको हम पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद हमारा जो पाँच मिनट हो चुका है, अब हम इसको पलट देंगे, दूसरी तरफ का पकाना शुरू करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम सेकंड तरफ का मतलब पलट देंगे इसको बारी बारी से, चम्मच के सपोर्ट से इसको पलट लेंगे। अब पलटने के बाद फिर से सेकंड तरफ का, दूसरे तरफ का हम तीन चार मिनट के लिए पका देंगे, क्योंकि ये मतलब हो चुका है, सत्तर परसेंट तक ये फाइनली पक चुका है और तीस परसेंट इसके पिछले हिस्से को पकाना है। तो यहाँ पे हम रख लेंगे और तीन चार मिनट के बाद इसको भी हम निकाल लेंगे, पक पक जाएगा तो। तो ये अभी हम पका रहे हैं इसको। अब हम बारी बारी से इसको निकाल लेंगे, आपको दिखा रहे हैं पहले। ये बहुत अच्छे से पक जाता है, बहुत ही जल्दी, बहुत ही सिंपल तरीके के साथ, बहुत ही टेस्टी होता है। ऐसे आप भी बनाएं और बना करके ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही सिंपल तरीके के साथ ऐसा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा हमारा जो है ये मछली फाइनली फ्राई हो चुका है। अब इसको हम बारी बारी से निकालेंगे, देखने में ही दिख रहा है कि हाँ फाइनली ये पक चुका है। तो आप देख सकते हैं इसको बारी बारी से हम चम्मच से निकाल लेंगे। निकालने के बाद हम इसको खा सकते हैं। इस पर चाट मसाला ऐड कर सकते हैं, आप नींबू भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहे तो इस पर प्याज भी यूज़ कर सकते हैं, तो जैसे आपको पसंद हो। तो यहाँ पे देखिए हमारा फाइनली जो है fish fry रेडी हो चुका है। तो फिर हम नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों। कमेंट ज़रूर करना।